और मैंने भी उनको अपने सभी पुराने गिल्ले सिक्वों को भुला कर व्यापक देश वेजन हित में तथा अपने बड़े होने के नाते भी उसी हिसाब से उनको अपने खुद के परिवार की तरह ही पूरा-पूरा आदर सम्मान भी दिया है। और हमारे ये रिष्टे केवल अपने राजनितिक स्वार्थ के रिए ही नहीं बने हैं बलकि ये रिष्टे आगे भी हर सुद्दुक की घड़ी में हमेशा ऐसे ही बने रहेंगे। अर्थात हमारे ये रिष्टे अब कभी भी खतम होने वाले नहीं हैं। ऐसी मेरी तरफ से ये हमेशा पूरी-पूरी कोशिस बनी रहेगी। लेकिन वही दूसरी तरफ राजनितिक विवस्ताओं को भी पूरी तरह से नजर अंदाज नहीं किया जा सकता है। ये भी सबी जानते हैं। और इसलिए अभी-अभी संपन हुए लोगसबाम चुनाप के संबंद में जो परिनाम खासकर उतर प्रदेश में उभर कर सामने आये हैं। तो उस पर बड़े दुख के साथ ये कहना पड़ता है कि इस चुनाओं में सप्पा का बेस बोट अर्थात यादव समाज अपने यादव बहले जहां पर इनकी पापूलेशन ज़्यादा हैं अपने यादव बहले सीटों पर भी सप्पा के साथ पूरी मजबूती के साथ नहीं रह सका है अर्थात अंदर अंदर ना जाने किस बात के नराजगी के तहट भीतर घाथ किया हैं और सप्पा के खास कर यादव बहले सीटों पर भी सप्पा के मजबूत उमीद्वारों को भी हरा दिया हैं तो ऐसे में अन्य सीटों के साथ साथ, खास कर कन्योज में, सिरी मती डिमपल यादव, बदाईयों में सिरी धर्मेंदर यादव, वैं फिरोजाबाद में सिरी राम गोपाल यादव के बीटे का भी हार जाना तो ऐसा है, जो अब हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर करता है। हलाके उत्तर परदेश में, जन अपेक्षा के विप्रीत आय चुनाप परिणाम में, इबीम की भी भूमी का काफी कुछ खराब रही है, ये भी किसी से छिपा नहीं है, किन्तो इसके बावजूद भी, बीएस्पे का बेसबोर्ट वैसपा का अपना बेसबोर्ट जुडने के बाद फिर इन सब को कतई भी हरना नहीं चाहिए था, इनकी हार का हमारी पार्टी को भी बहुत ज़्यादा दुख है, और हमें ये आगे के लिए भी सोचने पर काफी कुछ मजबूर करता है, ऐसी स्थिति में ये आंकलन किया जा सकता है, कि जब सपा का बेसबोर्ट तक गया है, तो फिर उन्होंने बीएसपी को अपना बोर्ट कैसे दिया होगा, यहां ये भी सोचने की बाद है, और इसी खास संदर्म में, और इसी खास संदर्म में ही कल दिनाक 3 जून को दिल्ली बीएसपी केंदरी कार्याले में, उत्तर पर्देश के पार्टी संक्ठन क सबी वरिष्ट पदादिकारियों, एवंजन प्रतिनिद्यों की एहम बैठट में, इन चुनाप परिनामों की काफी गहन समिक्षा की गई, और समिक्षा में ये पाया गया, कि बीएसपी जिस प्रकार से, परंपुजे बाबसार डॉक्टर भीमरा अवंबेडगर के मिशन पर चलने वाली एक कर्मठ अनुसासित वे कैडर अधारिक पार्टी हैं, और उसी के तहर सपा से गड़बंदन करके, उसी मानसिक्ता के तहर चनकर, सपा से गड़बंदन करके, बड़े मानपताबादी लक्ष की प्राप्ती को लेकर ये चुनाप लड़ा गया था, लेकिन दुख्के बात ये हैं, कि इस मकसद में, इस मकसद में भी हमें कोई खास सफलता नहीं मिल पाई है, जिसके समन्द में सपा के काफी कुछ लोगों में भी काफी जादा सुधार लाने की जरूरत है, तथा उन्हें अपने आप में B.S.P. के कैडर की तरह ही, किसी भी हाल में त्यार होने के साथ साथ, B.J.P. की घोर जातिवादी, संप्रदाइक, जन्वरोधी नितियों से परदेश, देश, यानि कि उत्तर परदेश, देश, वैस समाज को मुक्ती दिलाने के लिए काफी कठोर संगर्स करते रहने की सर्थ जरूरत है, जिसका एक अच्छा मोका सप के लोगों ने इस बार चुनाओं में गवा दिया है, लेकिन अब आगे इन्हें इसी हिसाब से काफी तियारी करने की जरूरत भी है, और जदी मुझे लगेगा कि सप्पा परमुक अपने राजनितिक कारियों को करने के साथ साथ, अपने लोगों को मिश्णरी बनाने में क सफल नहीं हो पाते हैं, तो फिर हम लोग ज़ूर आगे भी मिलकर साथ में चलेंगे, और अगर वे किसे कारन वस इस काम में सफल नहीं हो पाते हैं, तो फिर हम लोगों का अकेले ही चलना जादा बहतर होगा, इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने, कोकि अभी उनकों लोगों को परिवर्तित करने में टाइम लगेगा, और जो कुछ सीटों पर बाई-अलक्षन यूपी में होने वाले वो तो कभी भी अनंस हो सकते हैं, इसलिए वर्तमान इस्तिती में अब हमने उत्तर प्रदेश में यहां कुछ सीटों पर होने वाले उप चुनाबों में फिलाल अकेले ही चुनाब लड़ने का फैसला लिया है, तो यह मुझे अपने बात क्यूं आपके सामने रखने ही पड़ी है, कल जो मैंने यूपी की ज तो याहरी रहते हैं पार्टी के लोग, लेकिन कल पूरे दिन बार राग भर इस तरीके से उसको गलब तरीके से, महला फाइड उन्टेंशन से, और ऐसा लगना था तक कि जैसे वो दूसरी पार्टीों के हातों में खेल रही हों, तो गलब तरीके से उसको हाईलाइट किया और उसको गलत तरीके से जो मेरे स्टेट जो मेरी तरफ से जो ब्यानबाजी मेरी तरफ से जो रुपोर्ट दी गई है तो मुझे कुछ ऐसा लगा कि मुझे अब खुदी मेडिया में आकर इस्तिती को स्पष्ट कर देना चाहिए इसलिए मैंने आज अपने जो कल जो भी क्या कुछ कहा सबस्प्रीमो मायवती ने जहां पर रब को बता दे बीएसपी और एसपी गट बंधन में दरार की बात से तो इंकार करती हुई नजर आई वहीं पर लेकिन वाई एलेक्शन जो की यूप में फिलाल होने वाले हैं उस पर अकेले ही लड़ने का फैसला किया ह मायवती ने कल हुई इस बैचक में ये जानकारी आज जह मायवती ने मीडिया से मुखातिव होते हुए दी